पूरे विश्व में काशी की एक नई पहचान बनने वाली है। सवा दो सौ, ढाई सौ साल के बाद शायद इस परमात्मा ने मेरे ही नसीब में लिखा था इस कार्य के लिए।
Kashi Vishwanath Dham Corridor प्रधानमंत्री Narendra Modi का ड्रीम प्रोजेक्ट, कुल 32 महीनों में इसे तराशा गया है। अब श्रद्धालु गंगा स्नान कर गंगा जल लेकर सीधे बाबा विश्वनाथ के दर्शन कर सकेंगे और सब कुछ मंदिर के प्रांगण में ही होगा। Hello and welcome to Uncut, मैं हूं आपके साथ आशीष सिंह। करीब सवा पांच लाख स्क्वायर फीट में बना काशी Vishwanath Dham बनकर पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। अब काशी विश्वनाथ आने जाने वाले श्रद्धालुओं को तंग गलियों से होकर के गुजरना नहीं पड़ेगा। इस नए भव्य और विशाल मंदिर के पीछे एक गहरा और लंबा इतिहास छुपा है। आज इस वीडियो में हम आपको उसी इतिहास के बारे में बताएंगे। वाराणसी में काशी विश्वनाथ मंदिर के निर्माण और पुनर्निर्माण को लेकर कई सारी कहानियां, कई सारी धाराएं हैं। इतिहासकारों के मुताबिक विश्वनाथ मंदिर का निर्माण अकबर के नौ रत्नों में से एक राजा टोडरमल ने कराया था। वहीं इसके ऐतिहासिक प्रमाण हैं और टोडरमल ने इस तरह के कई और निर्माण भी कराए हैं। हालांकि ये काम उन्होंने अकबर के आदेश से कराया था, लेकिन इस बात की पुष्टि अनकट नहीं करता है। बताया जाता है कि राजा टोडरमल की हैसियत अकबर के दरबार में ऐसी थी कि एक काम के लिए उन्हें अकबर से आदेश की भी जरूरत नहीं थी। कहा जाता है कि करीब सौ साल बाद Aurangzeb ने इस मंदिर को ध्वस्त कर दिया था और फिर आगे लगभग 125 साल तक यहाँ कोई भी विश्वनाथ मंदिर नहीं था। इसके बाद साल 1735 में इंदौर की महारानी देवी अहिल्याबाई ने काशी विश्वनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण कराया। अब 246 साल बाद इस मंदिर को नए अवतार में दुनिया के सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। 2000 वर्ग मीटर में फैली मंदिर के दर्शन के लिए लोगों को अब तंग गलियों से होकर के बिल्कुल भी गुजरना नहीं पड़ेगा, लेकिन इस दिव्य और भव्य कॉरिडोर के लोकार्पण से भी बड़ी आसानी से बाबा विश्वनाथ के दर्शन हो पाएंगे। मान्यता यह भी है कि काशी भगवान शिव के त्रिशूल पर टिकी है। दूर दूर से लोग यहाँ बाबा विश्वनाथ के दर्शन के लिए आते हैं। काशी को सबसे पवित्र शहरों में से एक माना जाता है। मान्यता है कि भगवान विश्वनाथ यहाँ ब्रह्मांड के स्वामी के रूप में निवास करते हैं। काशी विश्वनाथ मंदिर भगवान शिव के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है। ये ज्योतिर्लिंग मंदिर गंगा नदी के पश्चिम घाट पर स्थित है। काशी को भगवान शिव और माता पार्वती का सबसे प्रिय स्थान माना जाता है। पौराणिक मान्यताओं के मुताबिक काशी में बाबा विश्वनाथ के दर्शन मात्र से ही पापों से मुक्ति मिल जाती है और मृत्यु के बाद मोक्ष मिलता है। मंदिर के कायाकल्प के बाद अब लोगों को दर्शन करने में किसी भी तरह की कोई भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। अब एक बार मंदिर की खासियत पर भी ध्यान देते हैं। 345 करोड़ की लागत से हुआ है Kashi Vishwanath Dham का निर्माण। तीन करोड़ की लागत से धाम के लिए खरीदे गए 300 भवन। 5.3 लाख वर्ग फुट में बना है Vishwanath Dham. विश्वनाथ मंदिर से गंगा तट का 400 मीटर में बना है धाम। 30 फीसदी क्षेत्र में बने हैं 24 भवन। चुनार के बलुआ पत्थर के अलावा सात प्रकार के लगे हैं पत्थर। मकराना के दूधिया मार्बल से फ्लोरिंग की गई है। जैसलमेर का मंडाना स्टोन घाट किनारे सीढ़ियों पर लगा है। भूकंप से बचाव के लिए पत्थरों को जोड़ा गया है पीतल की प्लेटों से। 18 इंच लंबी और 600 ग्राम की वजन की पीतल की प्लेटों को कसने के लिए 12 इंच की गुल्ली का इस्तेमाल किया गया है। तो ये थी Kashi Vishwanath Corridor धाम के मंदिर की कुछ खास बातें। अब ऐसे ही इन डेप्थ खबरों के लिए, एनालिसिस के लिए आप Uncut को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।